फाइनली gadar 2 और OMG 2 दोनों बॉक्स ऑफिस पर साथ रिलीज हो चुकी है। जी हाँ, 11 अगस्त को ये दोनों मूवीज साथ रिलीज हुई है। एक में तो सनी देओल दिखाई दे रहे हैं तो दूसरी में अक्षय कुमार दिखाई दे रहे हैं। वैसे आपको बता दूं, दोनों ही मूवीज़ को रिव्यू काफ़ी अच्छे मिले हैं। Yes, famous movie critic Taran Adarsh ने इन दोनों ही मूवीज़ को काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ दिए हैं। उन्होंने OMG 2 को तो 4 स्टार्स दिए और gadar 2 को 4.5 स्टार दिए। gadar 2 को उन्होंने ये भी लिखा कि ये मूवी ब्लॉकबस्टर होगी बॉक्स ऑफिस पर। वैसे भी इस मूवी ने अपने रिलीज़ के पहले ही दिन 40.10 करोड़ रुपए कमाए हैं बॉक्स ऑफिस पर, और वहीं OMG 2 ने अपने पहले दिन 10.26 करोड़ कमाए हैं। इस तरह इन दोनों मूवीज़ के वीकेंड कलेक्शन को मिलाए तो ये 50 करोड़ प्लस का हो गया है एक ही दिन में, वो भी नॉन हॉलीडे पर। और आप ये सोचिए, अभी तो इंडिपेंडेंस डे भी आएगा, उस दिन इन दोनों मूवीज़ का कलेक्शन क्या होगा। इन दोनों ही मूवीज़ में बड़े-बड़े एक्टर्स हैं, जहां एक तरफ तो सनी देओल है तो दूसरी तरफ अक्षय कुमार है, और इन दोनों ही मूवीज़ में रिकॉल वैल्यू है। एक मूवी तो 2012 में आई OMG का सीक्वल है, वही दूसरी मूवी 2001 में आई गदर मूवी का सीक्वल है, इसलिए इन दोनों ही मूवीज़ में सीक्वल वैल्यू भी है। अगर इन मूवीज़ के रिव्यू के हिसाब से प्रिडिक्शन लगाए तो मुझे ये लगता है कि gadar 2 तो 200 करोड़ प्लस का कलेक्शन कर लेगी आने वाले दिनों में, वहीं OMG 2 भी अच्छी वर्ड ऑफ माउथ से 100 करोड़ प्लस का बिजनेस कर लेगी बॉक्स ऑफिस पर। वैसे दोनों ही स्टार्स की पिछली मूवीज़ देखें तो सनी देओल की तो रिलीज़ हुई थी लास्ट मूवी चुप, जिसमें दुलकर सलमान थे और उसे डायरेक्ट किया था आर बाल्की ने। उसे रिव्यू तो काफ़ी अच्छे मिले थे, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर वो कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। और वहीं अक्षय कुमार की बात करें तो उनकी भी लास्ट मूवी इसी साल फरवरी में रिलीज़ हुई थी, जिसका नाम है सेल्फी, और वो भी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप रही। इस तरह अक्षय कुमार ने भी 5 back to back flop movies दी है बॉक्स ऑफिस पर, और उन्हें इस मूवी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं, जिसका नाम है OMG 2। वैसे इन दोनों मूवीज़ की सपोर्टिंग कास्ट की बात करें तो gadar 2 में तो अमीषा पटेल, सिमरत कौर और अनिल शर्मा डायरेक्टर के खुद के बेटे उत्कर्ष शर्मा भी दिखाई दे रहे हैं। उनके अराउंड ही ये पूरी मूवी लिखी गई है। और वही ओ माय गॉड 2 की बात करें तो इसमें पंकज त्रिपाठी है मेन रोल में और उनके सामने एंटागोनिस्ट के रोल में है यामी गौतम। तो देखते हैं आने वाले दिनों में कौन सी मूवीज़ आगे जाकर बाजी मारती है। आपको कौन सी मूवी अच्छी लग रही है या कौन सी देखने वाले हो वो मुझे कमेंट्स में बताओ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को भी लाइक करें। Thanks for watching.